Breakfast is the first meal of your day. इसीलिए ब्रेकफास्ट में अगर आप ऐसा कुछ खाएँगे ना जो प्रोटीन और फाइबर रिच हो तो आपका पेट काफ़ी देर तक फुल रहेगा, इतनी जल्दी आपको भूख भी नहीं लगेगी। और इस रेसिपी की सबसे इम्पॉर्टेंट और ख़ास बात तो ये है कि ये एकदम इंस्टेंट बन के रेडी हो जाएगी। तो रेसिपी अच्छी लगे Like, Share और Subscribe कर दीजिए। इंस्टेंट high protein dosa बनाने के लिए यहाँ पे मैंने कुछ ग्रेन्स को पानी में भिगो दिया था। तो इसमें मैंने एक कप के जितना मूंग दाल लिया है, एक कप के जितना तुअर दाल लिया था और हाफ कप चावल। इन तीनों को आप अच्छे से धो लीजिए और उसके बाद पर्याप्त पानी ऐड कीजिए इसमें और रात भर के लिए भिगोने के लिए रख दीजिए। अगर आप रात भर के लिए भिगोना इसे भूल गए हैं तो आप कम से कम एक से डेढ़ घंटा तो इसे भिगो दीजिए गर्म पानी में मॉर्निंग में। अब इसका जो सारा पानी है उसे हम फेंक देंगे और इन दाल और चावल को हम डाल देंगे ग्राइंडर के जार में। इसमें आधा या फिर थ्री फोर्थ कप के जितना पानी ऐड कीजिए और एकदम स्मूथ पेस्ट में आप ग्राइंड कर लीजिए। पानी एक साथ मत ऐड कीजिएगा, थोड़ा-थोड़ा करके आप पानी ऐड कीजिए और इसे ग्राइंड कीजिए, वरना एक साथ आप इतना सारा पानी डाल देंगे ना तो वो अच्छे से ग्राइंड नहीं होगा। देखिए बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी आई है ना dosa बैटर की। अब इसे एक बड़े से बोल में पो कर दीजिए और डालिए इसमें नमक स्वाद अनुसार, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद अगर आपको ऐसा लगे कि आपका जो dosa बैटर है बहुत गाढ़ा है तो थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं, या फिर गलती से आपने बहुत ज़्यादा पानी ऐड कर दिया था इसे पीसते वक्त तो थोड़ा सा रवा ऐड कर दीजिए, इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट हो जाएगी। यहाँ पे मैंने कास्ट आयरन का तवा ले लिया है, इसे अच्छे से गर्म कर दीजिए, ग्रीस कीजिए हल्का सा ऑयल से और पानी से छिड़क कर इसका टेम्परेचर मेंटेन कर लेंगे। फिर दो बड़े चम्मच के जितना dosa बैटर अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए इसके ऊपर। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे मीडियम रखा है और मीडियम फ्लेम पर ही इसे पकने दीजिए। ऊपर से ऑयल, घी या फिर बटर से ग्रीस कर लीजिए। नीचे के साइड से देखिए अच्छे से पक गया है। आप चाहे तो इसे पलट कर दूसरे साइड से भी पका सकते हैं, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है। फोल्ड कीजिए और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। देख रहे हैं कितना क्रिस्पी बन के रेडी हुआ है। बिना fermentation के इंस्टेंट अगर आप कोई रेसिपी बनाना चाहते हैं ब्रेकफास्ट के लिए तो ये परफेक्ट ऑप्शन है। डेढ़ मिनट के अंदर ही ये dosa बनकर रेडी हो जाता है खाने के लिए। आप इसे सर्व करने के लिए चाहे तो चटनी बना सकते हैं, ऑनियन टमाटो की चटनी या फिर कोकोनट चटनी। और एल्स आपको चटनी के साथ खाने को बोर हो रहा है तो आलू की सब्ज़ी बना लीजिए, उसके साथ एंजॉय कीजिए।
मैंने यहाँ पे कोकोनट कोरिएंडर चटनी के साथ इसे सर्व किया है। ग्रीन moong dal dosa बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 1.5 कप्स के जितना हरा मूंग ले लिया है, जिसे रात भर के लिए भिगोने के लिए छोड़ देंगे। और हाँ, डेढ़ कप मूंग के साथ यहाँ पे दो बड़े चम्मच के जितना मैंने चावल भी डाल दिए थे भीगने के लिए। चावल की वजह से हमारा जो डोसा है ना, एकदम क्रिस्पी बन के रेडी होगा। लेकिन अगर आप चावल नहीं ऐड करना चाहते तो लास्ट में आप चावल का आटा डाल सकते हैं उसकी जगह। जिस पानी में हमने भिगोया था ना मूंग दाल और फिर राइस को, उस पानी को फेंक देंगे। एक बार इसे अच्छे से धो लीजिए और उसके बाद इसे डालेंगे हम ग्राइंडर के जार में। साथ ही डाल देंगे हरी मिर्च, एक स्प्रिंग के जितना कड़ी पत्ता, एक इंच अदरक का जिसे मैंने ग्रेट करके यूज़ किया है, वरना डायरेक्ट आप बड़ा सा टुकड़ा डालेंगे ना तो हो सकता है वो ग्राइंड ना हो अच्छे से। डाला है एक चम्मच के जितना जीरा, नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार और वन फोर्थ कप या हाफ कप के जितना पानी डाल देंगे। इनिशियली आप पानी कम ही यूज़ कीजिए ताकि ये एकदम अच्छे से पिस जाए। बाद में अगर आपको गाढ़ा लगे तो थोड़ा पानी डाल सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए। हमें इसे एकदम पतला भी नहीं बनाना है, बिल्कुल वाटरी टाइप नहीं चाहिए और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं चाहिए। तो ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है हमारे डोसा बैटर की। कास्ट आयरन तवे को गर्म कर दिया है, इसे एक बार ऑयल से ग्रीस कर दीजिए और फिर इसमें पानी छिड़क कर टेम्परेचर को एडजस्ट कर लीजिए। फ्लेम को मैंने मीडियम कर दिया है और हमारा जो मूंग दाल का बैटर था उसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। वैसे तो यहाँ पे आपको दूसरे साइड पकाने की ज़रूरत नहीं है, एक साइड पकाएंगे तो बस हो जाएगा। लेकिन फिर भी आपको अगर ऐसा लगे कि साइड थोड़ा कच्चा रह गया है ऊपर तो दोनों साइड इसे पका सकते हैं। अब आप मुझे बताइए, ये वाला जो डोसा है आप क्रिस्पी पसंद करेंगे या फिर सॉफ्ट? अगर आप क्रिस्पी चाहते हैं तो इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाइएगा और अगर सॉफ्ट चाहते हैं तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर पकाइए। ऊपर से आप ऑयल या फिर घी को ड्रिजल कर सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा क्रिस्पी टेक्सचर आ जाता है। और इसे बनाने के लिए हमें ज़्यादा कुछ तैयारी करने की भी ज़रूरत नहीं है, बस रात को मूंग दाल को भिगो देना है और मॉर्निंग में कुछ स्पाइसेस के साथ इसे पीस लेंगे और फटाफट ये बनकर रेडी भी हो जाता है। तो क्विक ब्रेकफास्ट ऑप्शन के लिए ये परफेक्ट रेसिपी है, या फिर लंच के लिए भी इसे आप एंजॉय कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसे ग्रीन चटनी और सांभर के साथ एंजॉय कर रही हूँ। आप चाहे तो कोकोनट चटनी के साथ भी इसे खा सकते हैं। और एल्स इसे सर्व करने के लिए पनीर, प्याज, उसमें थोड़ा सा चाट मसाला, नमक और जीरा पाउडर डालिए, मिक्स कीजिए और उससे एंजॉय कीजिए, बहुत टेस्टी लगता है।